Hey student, welcome once again to your online classes. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम exercise 7c का जो क्वेश्चन बच गया है, यानी question number 11 से लेकर के 19 तक के क्वेश्चन, इनको आपको सॉल्व करना सिखाएंगे। लास्ट वीडियो मैंने आपको 1 से लेकर के 10 तक समझाया था, बिल्कुल ईजी मेथड में कैसे आपको सॉल्व करना है, वन लाइन में आपका आंसर आ रहा था बार बार, तो उसी तरीके से हम यहाँ पर भी सॉल्व करेंगे, यानी कि question number 11 से 19 भी एकदम शॉर्ट मेथड में और कॉन्सेप्ट समझ करके इसको सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो। और उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमेशा की तरह प्रीवियस वीडियोज़ का और नेक्स्ट वीडियो जो मैं बनाऊँगा उन सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। आपको बार बार सर्च करके ढूंढने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, पूरा का पूरा सॉल्यूशन आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं question number 11 सॉल्व करना। यहाँ पर देखो हमारे पास जो हमने 10 तक सॉल्व किया था उसमें ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लग रहा था, लेकिन यहाँ पर आपको साफ साफ दिख रहा होगा यहाँ A square minus two A B plus B का स्क्वायर है, यानी कि यहाँ पर हमारा कौन सा फॉर्मूला लगेगा, ए माइनस बी के होल स्क्वायर का लगेगा। समझ में आ गया बात ना? आइए सॉल्व करता हूँ तो और आपको अच्छे से समझ में आएगा। ये हमारा question number 11 है, इसे कैसे कन्वर्ट करना है ये सबसे पहले तो मैं आपको फॉर्मूला बता दूं। इसे हमको तोड़ना है ए के square plus two A B, या फिर यहाँ पर आप माइनस टू ए बी कर लो क्योंकि हमारे पास माइनस वाला है, तो A square minus two A B plus B के स्क्वायर, ये फॉर्मूला में तोड़ना है ताकि हमारा क्या बन सके, ए माइनस बी के होल स्क्वायर में पुट हो सके, फैक्टराइज हो सके। समझ आ रहा है ना? यानी कि बड़ा सा टर्म दिया है उसे हम शॉर्ट टर्म पे लिखना है, एक तरह से आप ये कह सकते हो। Is that clear? तो यहाँ पर हमारे पास ए के स्क्वायर की जगह में पी का स्क्वायर पहले से दिया हुआ है तो पी का स्क्वायर लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर मैंने आपको सिखाया है ना कि बीच वाला जो टेन पी है फिर जो भी बीच में उसको आपको ध्यान बिल्कुल भी नहीं देना है, आपको फॉर्मूला में फोकस करना है। फॉर्मूला क्या है हमारे पास, माइनस टू, फिर मल्टीप्लाई में ए है तो ए के जगह हम क्या लिखेंगे, पी लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पर ये पी का जो स्क्वायर है वो ए का स्क्वायर दिया हुआ है, तो ए के जगह में क्या आएगा हमारा, पी आएगा। और फिर मल्टीप्लाई में बी, तो बी की जगह हम कैसे लिखते हैं, ये लास्ट वाले टर्म को देख के लिखते हैं। 25 किसका स्क्वायर है, 5 का स्क्वायर है, यानी कि बी की जगह में क्या आएगा हमारा, 5 आ जाएगा। और फिर प्लस में बी का स्क्वायर, यानी कि यहाँ 25 है, इसका मतलब कि ये हो जाएगा 5 का स्क्वायर। तो ये देखो अब हमारा फॉर्मूला के टर्म पे आ गया ना, ए का square minus two A B और प्लस में बी का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पर अगर हम इसको बीच वाले मेथड को देख करके बनाते हैं, नहीं बहुत सारे जो हम पढ़ते हैं, मेरे भी टीचर मुझे पढ़ाए थे इस तरीके से कि आप टेन पी को तोड़ो, तो टेन पी को तोड़ने में कंफ्यूजन होता है बहुत ज़्यादा कि हम इसको टू मल्टीप्लाई फाइव में तोड़े, या फिर कई बार जैसे कि ये तो छोटा नंबर था टू मल्टीप्लाई फाइव में तो टूट जाएगा सिंपल तरीके से, लेकिन जब बड़ा नंबर आता है ना तो कन्फ्यूजन होता है, इसलिए हमको बीच वाला देखना ही नहीं है, हमको केवल ए में ध्यान देना है और बी में ध्यान देना है। तो यहाँ पर हमारा two multiply A multiply B आ जाएगा। अब देखो आप इसका मल्टीप्लाई करोगे फाइव टू ज़ा टेन और पी का मल्टीप्लाई करोगे तो टेन पी आ ही जाएगा। Is that clear? तो आपको केवल ए और बी में ध्यान देना है, बीच वाले में बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना। अभी हम आगे सॉल्व करेंगे तो और अच्छे से आपको समझ में आएगा। ये हो गया हमारा A square minus two A B plus B square. बस इसको फॉर्मूला में पुट कर दो। फॉर्मूला क्या है हमारा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ए के जगह में हम पी लिखेंगे, बी के जगह में हम फाइव लिखेंगे और उसका होल स्क्वायर लिख देंगे। यही हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर। देखा कितना सिंपल था। आइए ट्वेल्व नंबर सॉल्व करते हैं, उससे आपको और अच्छे से समझ में आएगा। जैसे ट्वेल्व में हमें क्या दिया हुआ है यहाँ पर, वन हंड्रेड ट्वेंटी वन ए का स्क्वायर माइनस में एट्टी एट ए बी और प्लस में सिक्सटीन बी का स्क्वायर। तो यहाँ पर देखो बड़ा नंबर दे दिया 88। अब इसको हम कैसे तोड़े, इसको तो हम बहुत तरीके से तोड़ सकते हैं, 22 का मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, 11 मल्टीप्लाई 8 भी कर सकते हैं, लेकिन हमको करना क्या है यहाँ पर फॉर्मूला में इसको पुट करना है। जैसे देखो 88 है तो इसको हम कैसे कैसे कर सकते हैं, 11 मल्टीप्लाई 8 कर सकते हैं तो भी 88 आ जाएगा। यहाँ पर उसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, 22 मल्टीप्लाई 4 कर सकते हैं तो भी 88 आ जाएगा। तो दो तरीके से हो गया ना। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि बीच वाले को आपको देखना ही नहीं है, आप केवल ए का स्क्वायर बनाओ, बी का स्क्वायर बनाओ और उसी को बीच में लिख दो। तो यहाँ पर हमारे पास 121 है, ये बताओ किसका स्क्वायर होता है, मैंने आपको बोला है ना जीरो से लेकर जीरो तो नहीं, 2 से लेकर के 20 तक के स्क्वायर याद कर लो, उससे बहुत कम आसान हो जाता है। तो 121 जो है वो 11 के स्क्वायर होता है, यानी 11 मल्टीप्लाई 11 इक्वल टू 121 आता है हमारा आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर हमको पता है ये 11 का स्क्वायर है, तो डायरेक्ट हम इसको 11 और ए भी है तो ए का स्क्वायर पूरा पूरा इस तरीके से लिख देंगे। ये हमारा क्या बन गया, ए का स्क्वायर बन गया। माइनस का साइन लगाओ, टू ए बी तो टू लिखो, मल्टीप्लाई ए के जगह में इलेवन ए लिखो, मल्टीप्लाई बी की जगह में यहाँ पर कितना है सिक्सटीन बी का स्क्वायर है, सिक्सटीन किसका स्क्वायर होता है, फोर का होता है, तो मल्टीप्लाई में फोर और बी के जगह में बी लिख दो। समझ में आ गया बात ना, क्योंकि यहाँ पर बी का स्क्वायर है तो यहाँ पर हमको क्या लिखना है, ए और बी लेना है केवल। Is that clear. और उसके बाद फिर प्लस में हमारा हो जाएगा ये कितना, ये हो जाएगा हमारे पास सिक्सटीन है, यानी कि फोर बी का स्क्वायर, इस तरीके से फोर फोर जा सिक्सटीन और बी का स्क्वायर यानी कि बी का स्क्वायर आ जाएगा हमारा। Is that clear. तो देखो ये जो हमारा 88 था वो कैसे टूट गया, two multiply eleven A multiply four B में टूट गया। तो ये हमारा क्या हो गया, ए का square minus two A B plus B के स्क्वायर। अगर हम भी इसमें दिमाग लगाते रहते कि 88 को हम कैसे तोड़े, कितना में तोड़े, तो बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। लेकिन अब इसमें हमने क्या किया, ए और बी में ध्यान दिया और ए बी के तरह से इसको तोड़ दिए, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, काम आसान हो जाएगा। अब सिंपल हमको यहाँ पर फॉर्मूला पुट कर देना है, क्योंकि ये फॉर्मूला में टर्म पे आ गया है, तो इसको हम ए माइनस बी का होल स्क्वायर में लिख देते हैं। ए के जगह में इलेवन ए माइनस में बी के जगह में फोर बी और ये पूरे का होल स्क्वायर। देखा आपने कितना सिंपल था। अगर आप ए और बी मान करके सॉल्व करोगे ना, अपने दिमाग में ए और बी को फिट करके सॉल्व करोगे तो बहुत ही तुरंत एकदम एक लाइन में आंसर आने वाला है, ठीक है। आज और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उससे और ज़्यादा आपको मजा भी आएगा और ज़्यादा आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा। ये हमारा question number 13 है। अब देखो यहाँ पर हमारे पास x का जो स्क्वायर है वो क्या दे दिया है, लास्ट में दे दिया है। तो जैसे मैंने आपको लास्ट वाले वीडियो में बताया था, चाहो तो आप उस तरीके से ही बना सकते हो, यानी इसको पहले रीअरेंज करके पहले nine x square minus six x plus one में लिख सकते लिख सकते हो मतलब, या फिर इसको डायरेक्ट भी सॉल्व कर सकते हो। लास्ट वीडियो मैंने आपको अरेंज करके बनाना सिखाया था, इस वाले में डायरेक्ट सिखा देता हूँ ताकि आपको दोनों तरीके से पता चल जाए। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर अब ए का काम ये करेगा और ये बी का काम करेगा। तो ए का स्क्वायर यानी कि ये बन जाएगा हमारा वन का स्क्वायर। वन का अगर हम स्क्वायर लिखते हैं तो उससे कोई भी आंसर में चेंज नहीं होगा, क्योंकि one multiply one equal to one ही आता है, ठीक है। तो इसको हम स्क्वायर डायरेक्ट लिख सकते हैं। उसके बाद माइनस टू ए बी करना है, तो माइनस टू मल्टीप्लाई ए के जगह में हम वन लिखेंगे, हमको पता है क्योंकि ए का वैल्यू वन है। मल्टीप्लाई में बी के जगह में हम कितना लिखेंगे, देखो यहाँ पर नाइन है ना, तो नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का होता है, और उसके अलावा यहाँ एक्स का भी स्क्वायर है तो यहाँ पे हम एक्स लिख देंगे। तो ये हो जाएगा two multiply A multiply B और फिर प्लस में बी का स्क्वायर यानी कि थ्री एक्स का स्क्वायर। तो ये हमारा बन गया A square minus two A B plus में बी का स्क्वायर। बस इसको फॉर्मूला में लिख दो, तो फॉर्मूला क्या होगा हमारा, ए माइनस में बी का होल स्क्वायर, ये हो गया आंसर। और अगर हम इसको कन्वर्ट करके बनाते हैं यानी सॉरी रीअरेंज करके बनाते हैं, नाइन एक्स को पहले लिखते तो इसका आंसर जस्ट अपोजिट आ जाता, ये हो जाता हमारा माइनस थ्री एक्स या फिर थ्री एक्स माइनस वन के स्क्वायर आ जाता। Is that clear? तो आप इसको डायरेक्ट भी बना सकते हो और वैसे भी बना सकते हो। ये हो गया हमारा थर्टीन सॉल्व। आइए फोर्टीन सॉल्व कर लेते हैं। क्या दिया हुआ मैं फोर्टीन में, फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन है हमारा नाइन वाई का स्क्वायर फिर माइनस में ट्वेल्व वाई प्लस में फोर, ठीक है, ये हमारा दिया हुआ है question number फोर्टीन, ठीक। आइए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम ए का स्क्वायर बनाएंगे, यानी कि इसको नाइन को हम क्या करेंगे, कन्वर्ट कर लेंगे थ्री में, तब ना ये थ्री वाई का स्क्वायर बन जाएगा और ये पूरा पूरा स्क्वायर यानी कि ये पूरा ए का स्क्वायर बन गया। उसके बाद यहाँ पर हम क्या करते हैं, माइनस टू ए बी, तो माइनस टू लिखो, मल्टीप्लाई में ए के जगह हम क्या लिखेंगे, थ्री वाई लिखेंगे, और बी की जगह हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर ये जो फोर है ना इसको ध्यान में रखेंगे, तो फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का होता है, तो बी की जगह में हम टू लिख देंगे और फिर प्लस में बी के स्क्वायर यानी कि टू का स्क्वायर। अब देखो ये हमारा फॉर्मूला बन गया ना, A square minus two A B plus B का स्क्वायर, तो बस उसको फॉर्मूला में लिख दो। तो फॉर्मूला होता है हमारा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ए की जगह में थ्री वाई, बी की जगह में टू और उसका पूरा पूरा स्क्वायर। देखा आपने, अब बीच में आप इसको चेक भी कर सकते हो, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा कितना होता है ट्वेल्व, और ये वाई का वाई आ जाएगा। तो हमने ट्वेल्व वाई को ही two multiply three Y multiply two में कन्वर्ट किया है और कुछ नहीं किया, लेकिन बिना इसे देखे ही हमने कन्वर्ट किया था। इसको हमको देखने की भी जरूरत नहीं है, हम डायरेक्ट ए और बी में देखते हैं और आंसर आ जाता है। ये हो गया हमारा फोर्टीन भी सॉल्व। आइए फिफ्टीन सॉल्व करते हैं। हाँ, फिफ्टीन में क्या दिया हुआ है हमें यहाँ पर, sixteen x square minus twenty four x और प्लस में नाइन, ये क्वेश्चन दिया हुआ है question number सिक्सटीन में, कोई दिक्कत नहीं है। ये सॉल्व करते हैं। सिक्सटीन जो है हमारा किसका स्क्वायर होता है, फोर का होता है, तो ये हो जाएगा हमारा फोर एक्स का स्क्वायर माइनस में टू मल्टीप्लाई ए के जगह हम क्या लिखेंगे, फोर एक्स लिखेंगे, और मल्टीप्लाई बी के जगह हम क्या लिखेंगे, नाइन किसका स्क्वायर होता है, थ्री का होता है, तो बी की जगह में हम थ्री लिख देंगे, प्लस बी का स्क्वायर यानी कि नाइन को हम लिखेंगे थ्री का स्क्वायर। अब ये बन गया हमारा A square minus two A B plus B का स्क्वायर, बस फॉर्मूला में रख दो, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ये हो गया question number फिफ्टीन भी सॉल्व। आइए सिक्सटीन सॉल्व करते हैं। सिक्सटीन में क्या हमारे पास, एम का square minus four M N और फिर प्लस में फोर एन का स्क्वायर, ये हमारा question number सिक्सटीन है, ठीक है। आइए इसे भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पर हमारे पास ए के स्क्वायर की जगह हम डायरेक्ट एम का स्क्वायर दे दिया है, कोई दिक्कत नहीं, अच्छी बात है। तो ये हमारा ए के स्क्वायर में एम का स्क्वायर लिख लेते हैं हम, माइनस में टू मल्टीप्लाई ए, तो ए की जगह हम क्या लिखेंगे, हम एम लिखेंगे, क्योंकि ये जो हमारा है ए का स्क्वायर है और ए की जगह में क्या होगा, उसका स्क्वायर हट जाएगा, सिंगल सिंगल हमारा एम आ जाएगा। मल्टीप्लाई बी की जगह हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर देखो बी हमारे पास कितना है, फोर एन का स्क्वायर है, यानी कि इसका जब हम स्क्वायर बनाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, फोर हमारा टू बन जाएगा और एन का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, बी की जगह में टू एन लिखेंगे। अब आप इसको बी भी बना सकते हो, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, टू एन का स्क्वायर। अगर आपको बी बनाने में कंफ्यूजन हो रहा है ना, तो आप पहले बी का स्क्वायर बना लो, ताकि फिर यहाँ से आप ब्रैकेट्स उठा करके बी को यहाँ पर लिख दो। यहाँ देखो हमारा टू एन का स्क्वायर बना ना, फोर एन का जो स्क्वायर था इसको हम क्या लिख सकते हैं, ब्रैकेट में टू एन का स्क्वायर लिख सकते हैं, जैसे ये टू टू या फोर हो जाएगा और एन का स्क्वायर भी हो जाएगा। इसका मतलब बी की जगह हमारा कितना आएगा, टू एन आएगा। तो हमने यहाँ बी की जगह में टू एन लिख दिया। तो अगर आपको इधर कंफ्यूजन होता है थोड़ा सा भी कि बी की जगह में हमारा क्या आ रहा है, तो पहले आप बी का वैल्यू निकाल लो और उसको यहाँ पर लिख दो, तो भी हो सकता है काम।
अब इसको सॉल्व कर दो तो ये हमारा हो गया a square minus two a b plus में बी का स्क्वायर, तो यहाँ पर हम ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिख देंगे। ये हो गया हमारा आंसर कंप्लीट question number 16 का। आइए 17, 18 और 19 भी सॉल्व करते हैं इसी तरीके से। ये हमारा question number 17 है, आइए सॉल्व करते हैं इसे भी सेम टू सेम तरीके से। ए का स्क्वायर बनाना है हमको यहाँ पर, तो ए स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यहाँ पर साथ साथ दिया हुआ है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, जिससे ये क्या हो जाएगा हमारा ए का भी स्क्वायर हो जाएगा और बी का भी स्क्वायर हो जाएगा। ब्रैकेट के बाहर लिखने का यही फायदा होता है कि वो दोनों का स्क्वायर कहलाता है, ठीक है। तो हम इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिख दिए। इस तरीके से हमने क्यों लिखा, ताकि हमको ए का वैल्यू पता चल सके। तो ए का वैल्यू कितना है हमारे पास यहाँ पर, ए बी जो है वो ए का वैल्यू है। माइनस का साइन लगाओ, टू ए बी लिखना है हमको बीच में, तो टू लिखेंगे पहले, मल्टीप्लाई में ए के जगह में हमको पता है ए बी आएगा और बी के जगह में हम देखते हैं कितना आएगा। तो यहाँ पर बी की जगह हमारे पास कितना दिया हुआ है, नाइन सी का स्क्वायर दिया हुआ है ना, तो इसको हम क्या लिखेंगे, थ्री सी का स्क्वायर लिख देंगे। तो ये हमारा थ्री थ्री से नाइन हो जाएगा और ये सी का स्क्वायर हो जाएगा। तो उस तरीके से हमको क्या पता चल जाएगा, यहाँ से बी का वैल्यू पता चल जाएगा। बी का वैल्यू कितना है, थ्री सी है, तो यहाँ पर हम थ्री सी लिख दो। मैं पहले डायरेक्ट भी लिख सकता था, लेकिन मैंने जो यहाँ पर आपको भी समझाया ना question number 16 में कि अगर आपको बी का वैल्यू पता नहीं चल रहा, समझ में नहीं आ रहा है, तो पहले आप बी का वैल्यू निकाल लो यहाँ से और उसके बाद यहाँ पर बी का वैल्यू लिख दो। तो ये ए का वैल्यू है और ये बी का वैल्यू है, तो हमारा फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। ए की जगह में ए बी, बी के जगह में थ्री सी और इसका पूरा का पूरा स्क्वायर। कंप्लीट हो गया आंसर। देखा आपने कितना सिंपल था question number 17 भी, कुछ अलग से नहीं करना है, सब वही क्वेश्चन है सेम टू सेम, बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना है, दिमाग लगाना है और आपका ये क्वेश्चन जो है पूरा पूरा सॉल्व हो जाएगा। कॉन्सेप्ट का खेल रहता है, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप सॉल्व कर लोगे, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो फिर सॉल्व करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। जैसे यहाँ पर देखो हमारे पास क्या दिया हुआ है, एम के पावर में फोर प्लस टू एम का स्क्वायर एन का स्क्वायर प्लस एन के पावर में फोर दिया हुआ है, और हम जानते हैं क्या है फॉर्मूला कैसे बनता है, स्क्वायर से बनता है, लेकिन यहाँ पर पावर में कितना है, फोर है। अब इसको हम स्क्वायर कैसे बना सकते हैं, तो ये हमने class class seven sorry eight ही क्लास में चैप्टर सिक्स में बताया था ये आपको कि अगर एम के पावर में फोर है उसको एम का स्क्वायर बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, एम का स्क्वायर और पूरे का स्क्वायर लिख सकते हैं, तब ये टू और टू मिलकर के फोर बन जाता है। ये हमने चैप्टर सिक्स में पढ़ा था, वही चीज़ यहाँ पर दोबारा से फॉलो करना है, यानी कि ए के जगह में हमारा कितना आएगा पता है, एम का स्क्वायर जो है वो ए का काम करेगा। समझ में आ गया बात। उसके बाद प्लस में हमको क्या करना है, टू ए बी, अच्छा ये प्लस प्लस में था क्या पूरा, अच्छा पूरा प्लस प्लस में, यानी कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर वाला यहाँ फॉर्मूला लगेगा हमारा। अगर माइनस में रहता है ये तो यहाँ ए माइनस बी का लगता है, कोई दिक्कत नहीं है, सेम ही वैसी तरीके से बनेगा यहाँ पर हमारे पास। ये टू की जगह में टू लिखो यहाँ पर, क्योंकि हमको पता है बीच में क्या लाना है, टू ए बी लाना है, तो टू लिख लिया हमने। ए की जगह में हमारा कितना हो जाएगा, एम का स्क्वायर हो जाएगा। उसी तरीके से बी की जगह में हमारे पास कितना होगा पता है, एन के पावर में यहाँ पर फोर है, ये बी का स्क्वायर दिया हुआ है, तो बी की जगह में हमारा कितना आएगा, एन का स्क्वायर आ जाएगा। फिर प्लस में एन के पावर में जो फोर है उसको हम एन का स्क्वायर और पूरे का स्क्वायर इस तरीके से लिख देंगे। इससे हुआ क्या हमारा, ये हमारा ए का वैल्यू मिल गया हमें, यानी ए का square plus two A B plus में बी का स्क्वायर। यानी देखो ये जो एम का स्क्वायर है ना, ये एक्चुअली में ए है, एन का स्क्वायर जो है वो एक्चुअली में क्या है, बी है। तो बस इसको फॉर्मूला में पुट कर दो, ए के जगह में एम का स्क्वायर प्लस में बी के जगह में एन का स्क्वायर और ये टोटल पूरे का स्क्वायर, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो गया और यही हो जाएगा इसका आंसर। देखा आपने question number 18 कितना सिंपल था, 19 भी सेम इसी तरीके से सॉल्व होगा, तो थोड़ा सा आपको अलग दे दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। आज ये इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। 19 में क्या कहा जा रहा है हमसे, एल प्लस एम का होल स्क्वायर और फिर माइनस में फोर एल एम। तो इसको कैसे सॉल्व करना है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको फॉर्मूला जो दिया हुआ है ना ए प्लस बी का होल स्क्वायर उसमें कन्वर्ट कर लेंगे। तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, ए का स्क्वायर यानी कि एल स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि एम का square plus two A B यानी कि टू एल एम। देखो कई बार बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, मैं भी शुरू में कंफ्यूज रहता था कि फॉर्मूला में जो टू ए बी है उसको हम बीच में लेकर कई बार पढ़ते हैं हम लोग ए का square plus two A B plus B का स्क्वायर, कई बार पढ़ते हैं ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी, तो वो दोनों अलग चीज़ थोड़ी है। यहाँ पर ये प्लस का साइन लगा है, साफ साफ दिख रहा है, तो चाहे आप इसको आगे लिखो चाहे पीछे लिखो, बात वही रहता है। तो टू ए बी जो है उसको आप बीच में भी लिख सकते हो जरूरत पड़ने पर, जैसे यहाँ पर हमारा जरूरत पड़ता था बीच में पढ़ लिखने का एटीन सेवनटीन में, लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो फोर एल एम है वो लास्ट में है, तो इसको हम टू ए बी को लास्ट में लिख देते हैं, उससे कोई भी आंसर में थोड़ी फ़र्क पड़ेगा। तो अब जो फॉर्मूला है दोनों सेम ही है, चाहे आप ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B लिखो या फिर ए का square plus two A B plus B का स्क्वायर लिखो, बात सेम सेम टू सेम ही होता है। समझ में आ गया बात ना, यानी कुछ अलग नहीं है। अब यहाँ पर हमारे पास इसका हमने फॉर्मूला में पुट कर दिया इसको, और ये माइनस में फोर एल एम बच गया है उसको लिख लेते हैं, तो माइनस में फोर एल एम, ठीक है। अब देखिए ये दोनों आपस में सॉल्व हो रहे हैं, इसको सॉल्व कर दो, ये तो एल का स्क्वायर ही रहेगा, ये एम का स्क्वायर ही रहेगा, ये फोर में से टू माइनस होगा तो कितना आ जाएगा हमारा टू एल एम आ जाएगा, लेकिन बड़े वाले में माइनस का साइन है तो साइन यहाँ पर माइनस का लग जाएगा। अब देखो ये क्या बन गया हमारा A square plus B square minus two A B बन गया। तो बस इसको फॉर्मूला में पुट कर दो हमारा ए माइनस बी वाले में, तो वो फॉर्मूला क्या होता है हमारा ए माइनस बी का होल स्क्वायर। इस तरीके से ये सॉल्व होगा, ये जो हमारा 19 नंबर का क्वेश्चन है, समझ में आ गया ना। यानी कि यहाँ पर पहले हमको इसको स्क्वायर वाला फॉर्मूला में ओपन करना है ब्रैकेट, उसके बाद जो सॉल्व होगा उसको सॉल्व करना है, फिर ये हमारा ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B बन गया, यानी कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाला फॉर्मूला बन गया। तो उस फॉर्मूला में इसको पुट कर दो, फैक्टराइज कर दो और आपका आंसर आ गया। देखा आपने कितना सिंपल था। तो इस तरीके से आपको 7c के सारे क्वेश्चंस मैंने समझा दिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर मैं आपको सेवन डी के क्वेश्चंस भी इसी तरीके से शॉर्ट मेथड में कॉन्सेप्ट के साथ समझा दूंगा। Thank you for watching.